जाने माने यूट्यूबर और बिग बॉस टू के विनर एल्विश यादव को नोएडा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। उन पर आरोप है अपने वीडियो शूट के दौरान सांपों का इस्तेमाल करने का और रेव पार्टीज में सांपों के जहर को सप्लाई करने का। इस मामले में नोएडा पुलिस ने 3 नवंबर 2023 को केस दर्ज किया था और इससे पहले पाँच लोग गिरफ्तार किए गए थे और पाँचों सपेरे थे। दरअसल 3 नवंबर 2023 को मेनका गांधी के एनजीओ के लोगों की शिकायत पर पुलिस ने केस दर्ज किया था और नोएडा पुलिस ने नोएडा के सेक्टर इक्यावन में एक बैंकट हॉल में छापेमारी की थी, जहां से पांच सपेरों को पकड़ा गया था। उनके पास नौ सांप बरामद हुए थे, जिसमें कोबरा भी थे और साथ में 20 एमएल स्नेक वेनम था। नोएडा पुलिस ने इस मामले में स्नेक वेनम की जांच कराई, फॉरेंसिक जांच हुई और उसमें साफ हुआ कि वो सांपों का ही जहर था। इसके बाद एल्विश यादव को आ, कई बार पूछताछ के लिए बुलाया गया। आज उनको फिर से पूछताछ के लिए बुलाया गया था और पूछताछ के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। उन पर जो धाराएं लगी हैं उनमें आईपीसी 284 है, 289 है, 120 बी यानी कि साजिश है और वन्य जीव अधिनियम, इन धाराओं के तहत उन्हें गिरफ्तार किया गया है। ये धाराएं गैर जमानती हैं और फिलहाल जो एल्विश यादव हैं उनसे नोएडा पुलिस पूछताछ कर रही कि आखिर वो कैसे इन सपेरों के संपर्क में आए, इनके बारे में उनको जानकारी कहाँ से मिली। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो एल्विश यादव से पूछी जा रही हैं। एल्विश यादव पिछले कुछ समय से लगातार विवादों में हैं। कुछ दिन पहले उन्होंने एक यूट्यूबर की पिटाई की थी जिसका वीडियो वायरल हुआ था। उस मामले में भी गुरुग्राम पुलिस ने उन पर केस दर्ज किया था। हालांकि उस मामले में वो गिरफ्तार नहीं हुए हैं, लेकिन ये मामला काफ़ी गंभीर है क्योंकि इसमें जो धाराएं हैं वो वन्य जीव अधिनियम की धाराएं हैं और वो धाराएं गैर जमानती होती हैं। तो उस मामले में नोएडा पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। अब नोएडा पुलिस उनसे पूछताछ कर रही है कि इस पूरे मामले में कितने और लोग शामिल हैं, आ, वो किन पार्टीज़ में उन्होंने स्नेक वेनम सप्लाई किया है, वो कैसे सपेरों के संपर्क में आए और जो सांप लेकर वो शूट कर रहे हैं, अपने वीडियो बना रहे हैं, वो सांप वो कहाँ से लेकर आए थे। ये सारी पूछताछ उनसे लगातार जारी है। तो अपने आप में एक बड़ा मामला, एल्विश यादव को सांपों का इस्तेमाल करने वीडियो शूट के दौरान और स्नेक वेनम को रेप पार्टीज में सप्लाई करने के आरोप में नोएडा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। नोएडा से कैमरामैन सुधीश राम के साथ मैं मुकेश सिंह सेंगर, NDTV India.